Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में निपुण भारत पहल के बारे में जानेंगे। इस योजना को हमारे शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक द्वारा चलाया गया है। इन्होंने बताया है कि निपुण भारत योजना को स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा पांच स्तरीय व्यवस्था में लागू किया जाएगा। तो जानते हैं इस पूरे मिशन के बारे में। सो let us start. केंद्र सरकार ने 5 जुलाई 2021 को निपुण भारत पहल नामक एक नई योजना शुरू की है। इसे प्रारंभिक चरण के स्टूडेंट्स के लिए संख्यात्मकता, मूलभूत ज्ञान और समझ में सुधार के लिए लॉन्च किया गया है। निपुण का अर्थ है National Initiative for Proficiency in Reading with Understanding and Numeracy है। ये मिशन ये सुनिश्चित करेगा कि प्रत्येक बच्चा 2026 से 27 तक ग्रेड थ्री के लेवल के बच्चे पढ़ने, लिखने और अंक गणित को सीखने और समझने में अपनी क्षमता बेहतर बना सकें। ये पहल स्कूली शिक्षा कार्यक्रम Samagra Shiksha का एक हिस्सा होगा। निपुण भारत पहल केंद्र सरकार के स्कूली शिक्षा विभाग द्वारा लागू की गई है। इसे लागू करने के लिए सभी राज्य, केंद्र शासित प्रदेश, जिला, ब्लॉक और स्कूलों में एक पंच स्तरीय कार्यान्वयन तंत्र स्थापित किया जाएगा। ये पहल इसलिए शुरू की जा रही है क्योंकि भारतीय स्कूलों में मूलभूत शिक्षा की एक खामी रही है। Annual status of education report के अनुसार लगातार कई वर्षों से स्कूलों में प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने वाले अधिकांश भारतीय स्टूडेंट्स में बुनियादी अंकगणित को पढ़ और समझ पाने में काफ़ी कठिनाइयाँ होती हैं। इसलिए इस समस्या से निपटने के लिए ये योजना नई शिक्षा नीति के तहत लागू की गई है, जिसे 2020 में लागू किया गया था। Annual status of education report 2020 के अनुसार चार से आठ वर्ष तक के बच्चे जो स्कूल जाते हैं उनमें 25 परसेंट बच्चे ऐसे हैं जो न्यूमेरेसी स्किल स्किल अच्छी तरीके से डेवलप नहीं हुई है। इसलिए ये पहल इन बच्चों के लिए शुरू की गई है और इनसे ऊपर की क्लासेस के स्टूडेंट की स्थिति कुछ ठीक है। तो ये थी निपुण भारत योजना से जुड़ी कुछ important information. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.